देखिए Blood Relation बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। इस टाइप को क्वेश्चन को शॉर्टकट तरीके से सॉल्व करने के लिए हमें क्वेश्चन को समझना है एंड स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर बोला गया है कि A and B married couple है, मतलब ए और बी ये दोनों क्या है, हस्बैंड वाइफ, ठीक है, हस्बैंड एंड वाइफ, ठीक है, समझ में आ गया। मतलब यहाँ पर ए हस्बैंड भी हो सकता है, वाइफ भी हो सकता है, बी हस्बैंड भी हो सकता है, वाइफ भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप में देख लेते हैं। एक्स एंड वाई यहाँ पर ब्रदर्स है, मतलब यहाँ पर एक्स और वाई, ठीक है, एक्स और वाई यहाँ पर ब्रदर्स है, ये दोनों ब्रदर्स, ठीक है, ब्रदर्स मतलब ये दोनों ही मेल है यहाँ पर, ठीक है, समझना है यहाँ पर ये दोनों मेल है यहाँ पर। उसके बाद बोला गया है कि ए का ब्रदर है एक्स, ठीक है, तो ये ब्रदर है यहाँ पर एक्स, ठीक है, तो ये भी ब्रदर हो गया, समझ में आ गया। अगर यहाँ पर ए को हम मेल पकड़ेंगे, ये तीनों भाई हो गया, मतलब ये तीनों ही मेल है तो ये तीनों भाई हो गया ना, तो ये पर एक्स वाई ऑलरेडी भाई है तो ए को हम मेल पकड़ लिया, ठीक है, ए को अगर मेल पकड़ेंगे तो ये पर बी ऑटोमेटिकली फीमेल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पहली लाइन में दिया हुआ है ए बी हस्बैंड वाइफ, ठीक है। तो देखिए ये पर ए का ब्रदर है एक्स और एक्स का ब्रदर है वाई, मतलब ये तीनों अगर भाई होगा तो ये पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि वाई एंड बी के बीच रिलेशन क्या है। देखिए बी को हम फीमेल पकड़ लिया और ये पर वाई ऑलरेडी मेल है, मतलब ये बी के साथ वाई का रिलेशन क्या है। देखिए बी का हस्बैंड ए है, ए का भाई एक्स है और ए का भाई वाई भी है, ठीक है, तो हस्बैंड का भाई यहाँ पर वाई है, ठीक है, हस्बैंड का भाई अगर वाई होगा, बी के साथ वाई का रिलेशन क्या है, ऑटोमेटिकली ब्रदर इन लॉ हो जाएगा, हस्बैंड का भाई ब्रदर इन लॉ होता है, तो ये पर आंसर हो जाएगा option A brother in law, ठीक है, समझ में आएगा, बहुत ईजी है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए यहाँ पर बोला गया है कि एक व्यक्ति एक फोटोग्राफ को पॉइंट करके कह रहे हैं कि मेरा कोई ब्रदर और सिस्टर नहीं है, ठीक है, लेकिन that man's father is my father son, मतलब वो जो फोटोग्राफ वाला व्यक्ति है उसका फादर मेरा फादर का सन है, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि वो फोटोग्राफ किसका है। देखिए पहले यहाँ पर इस फोटोग्राफ को ड्रॉ कर लेंगे, यहाँ पर फोटोग्राफ है, यहाँ पर वो व्यक्ति है मैन, ठीक है, मैन है यहाँ पर, ठीक है। यह व्यक्ति ये फोटोग्राफ को पॉइंटिंग करके बता रहा है कि ये जो फोटोग्राफ वाला व्यक्ति है इसका फादर, इसका फादर है, इसका फादर, इसका फादर क्या है, मेरा फादर का, मेरा फादर यहाँ पर लिख लेते हैं एफ ए टी एच, ठीक है, मेरा फादर का क्या है, सन है, मतलब ये जो व्यक्ति है ये व्यक्ति मेरे फादर का सन है, ठीक है। अभी यहाँ पर क्वेश्चन को समझना है। देखिए अभी यहाँ पर और एक कंडीशन है यहाँ पर क्वेश्चन में, मेरा कोई ब्रदर एंड सिस्टर नहीं है। जब मेरा कोई ब्रदर एंड सिस्टर नहीं है तो मेरा फादर का सन कौन है, मैं हूँ, ठीक है। तो मतलब फोटोग्राफ वाला व्यक्ति का फादर मैं हूँ, ठीक है, तो मतलब फोटोग्राफ वाला व्यक्ति मेरा सन हो जाएगा, ठीक है, ये फोटोग्राफ वाला व्यक्ति मेरा सन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हिज सन, ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर और एक क्वेश्चन है, यहाँ पर बोला गया है कि पी क्यू का हस्बैंड है, तो पी यहाँ पर है तो क्यू अगर यहाँ पर है तो पी क्या है, क्यू का हस्बैंड है यहाँ पर पी, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं एच यू एस बी से हम इसको इंडिकेट करेंगे। और बोला गया है कि आर एस एंड क्यू का मदर है, तो आर एस एंड क्यू का आर अगर यहाँ पर है, एस एंड क्यू का मदर है आर, मतलब ये दोनों का मदर है यहाँ पर आर, ठीक है। ये दोनों क्या है, ये दोनों यहाँ पर ब्रदर एंड सिस्टर हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर सिस्टर कौन है, यहाँ पर क्यू, क्यू के यहाँ पर क्यू का हस्बैंड पी है, मतलब क्यू ऑब्वियसली फीमेल हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर एस मेल और फीमेल पता नहीं है, ठीक है, जो भी है यहाँ पर ये दोनों ब्रदर एंड सिस्टर है, ठीक है। और ये दोनों का मदर है यहाँ पर आर, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अभी यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि आर के साथ पी का रिलेशन क्या है। देखिए आर के साथ पी का रिलेशन क्या है, आर कौन है, आर यहाँ पर क्यू का मदर है, एस का मदर है। क्यू कौन है, पी का वाइफ है यहाँ पर क्यू, ठीक है। मतलब यहाँ पर वाइफ का मदर हो गया है यहाँ पर आर, तो वाइफ का मदर को क्या बोलाते हैं, वाइफ का मदर को यहाँ पर मदर इन लॉ बोलाते हैं, ठीक है। आर के साथ पी का रिलेशन हो जाएगा मदर इन लॉ, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर और एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे। यहाँ पर पहले लाइन में बोला गया है कि ए डी का मदर है, मतलब डी अगर यहाँ पर है और ए अगर यहाँ पर है तो ए ए डी का मदर है, मतलब यहाँ पर ए है मदर, ठीक है, एम ओ टी एच लिखेंगे, डी का मदर है ए। और यहाँ पर बोला गया कि सिस्टर ऑफ बी, मतलब ये जो ए है ये बी का सिस्टर है, ठीक है, बी का सिस्टर है, बी का सिस्टर है ए, मतलब ए क्या है, ए यहाँ पर फीमेल है, ठीक है, F E M A L E female लिख लेते हैं हम। तो ए यहाँ पर फीमेल है मतलब माँ है, और ए का सन और डॉटर है डी, और ए का सिस्टर है यहाँ पर बी, ठीक है। अभी यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में बोला गया है कि बी का एक डॉटर है सी, सी एक डॉटर है, यहाँ पर सी को लिख लेंगे, यहाँ पर डी ए यू जी लिखेंगे, ठीक है। बी का डॉटर है सी, जो यहाँ पर एफ से मैरिड किया है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर सी अगर डॉटर है तो ये भी फीमेल है, ये भी फीमेल है, ठीक है। और यहाँ पर एफ से मैरिड किया है सी, तो यहाँ पर एफ हो जाएगा यहाँ पर मेल, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। तो मतलब एफ एंड सी ये पर कपल्स हो गया, ठीक है। तो ये पर नेक्स्ट लाइन में और बोला गया है कि G is the husband of A, मतलब ये जो पहले लाइन में ए था, ये जो फीमेल था, इसका हस्बैंड है ये पर जी, ठीक है। तो जी अगर हस्बैंड होगा तो ये दोनों भी कपल हो गए, ए एंड जी कपल्स हो गए। ये भी ये पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि जी के साथ डी का रिलेशन क्या है। देखिए ये पर जी के साथ डी का रिलेशन क्या है, देखिए डी का मदर है ए और ए का हस्बैंड है जी, तो ये दोनों अगर कपल होगा और ए का सन और डॉटर अगर डी होगा, जी का सन और डॉटर भी जी हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर ये जो बाकी पोर्शन मैंने यहाँ पर सॉल्व कर लिया, इसका ज़रूरत नहीं था, ये पोर्शन यहाँ पर ज़रूरत नहीं था। इस क्वेश्चन को अगर पहले से हम पढ़ लेते बहुत कम टाइम में ये सॉल्व हो जाता है, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पर डी के साथ, सॉरी यहाँ पर डी के साथ जी का रिलेशन पूछा गया है, मतलब डी का फादर हो जाएगा जी, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा फादर, समझ में आ गया। तो इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझाने का। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे।